नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पर। साथ ही यूपी ट्रिपल एस सी lekhpal परीक्षा। अब देखो lekhpal परीक्षा 31 जुलाई, मतलब जुलाई में परीक्षा हुई है, लास्ट जुलाई को परीक्षा हुई थी। अब दिसंबर भी लास्ट होने जा रहा है और लगभग दिसंबर हो जाएगा तो पाँच महीने हो जाएंगे पूरे पूरे। अब देखो उसी बीच में सभी छात्रों के द्वारा जितने भी छात्र छात्राओं ने दो लाख बारह हज़ार लोग इसमें अपीयर हुए थे, उससे भी ज़्यादा बढ़ चढ़ कर लोगों ने हिस्सा लिया और इसके रिजल्ट को तैयार कराने के लिए, रिजल्ट को जारी कराने के लिए, तो वो जो ट्विटर अभियान था वो बहुत ज़बरदस्त सफल रहा। उसी बीच में जो एस टी एफ है उसने एक काम कर दिया। एस टी एफ ने क्या किया, सतासी कॉलेज उसने ऐसे बता दिए, उसने कहा कि सतासी कॉलेजों में जहां सामूहिक रूप से नकल हुई है, ठीक है, तो उन कॉलेजों की लिस्ट जारी कर दी। और शायद आपने वो लिस्ट देख ली होगी, नहीं देखी हो तो एक बार मेरे साथ आप लिस्ट को देख सकते हैं। ठीक है साथियों, आओ लिस्ट पे लेके चलता हूँ आपको मैं एक बार। देखो साथियों, ये लिस्ट है डिबार का कारण, सारे के सारे ये इन्होंने बता दिया गया है और ये एस टी एफ के विश्लेषण के आधार पर लिस्ट है। चाहो तो आप, मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ धीमे धीमे, आप पॉज करके आपको एक बार देख सकते हैं कौन कौन से विद्यालय आपके हैं या नहीं हैं। ठीक है साथियों, नीचे तक चलते जाएंगे। देखो प्रयागराज, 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 जहाँ पर भी आपको लगे कि मैंने परीक्षा इस केंद्र पर दी है तो आप उसको एक बार ज़रूर पॉज करके देख लें, कहीं आपका कॉलेज तो नहीं है। देखो प्रयागराज के बहुत सारे कॉलेज दिए गए हैं इसमें। प्रयागराज के अब देखो उन 28 कॉलेज तो केवल और केवल प्रयागराज के हैं। अब देखो लखनऊ के वाले कॉलेज शुरू हो गए, लखनऊ वाले कॉलेज ठीक है, लखनऊ वाले चल रहे हैं। अब देखो लखनऊ वाले यहाँ तक थे कॉलेज, ठीक है। लखनऊ के बाद गोरखपुर के कॉलेज आ गए, चार कॉलेज गोरखपुर के हो गए। बनारस का कॉलेज शुरू हो रहे हैं, देखो बनारस वाले कॉलेज यहाँ पर बहुत सारे बनारस के भी कॉलेज हैं। बनारस के कॉलेज देखो कितने बनारस के कॉलेज हैं, बनारस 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 बनारस, देखो वाराणसी का ये भी है, ये भी जौनपुर शुरू हो गया, जौनपुर में भी इस बात की पुष्टि की गई है जौनपुर। कानपुर में देखो, कानपुर में भी है, बलिया है, एटा भी एक कॉलेज है, ये गायत्री इंटरमीडिएट कॉलेज सकीट एटा में। प्रयागराज के कॉलेज एक और आ गया, देखो लखनऊ में एक और आ गया, और चौहत्तर वाला कॉलेज ये भाई लखनऊ वाला ही है। मथुरा देखो, मथुरा कॉलेज है, गाजीपुर है, मुजफ्फरनगर है, बलिया है, गाजीपुर, गाजीपुर, प्रयागराज, गाजीपुर, बलिया, प्रयागराज और तुम्हारा प्रयागराज और लास्ट में गाजीपुर। तो आपने देखा कि कितने कॉलेजेस में 87 कॉलेज और भी जहाँ पर नकल हुई है उनकी भी डाटा तैयार किया गया है और ये कहा गया है कि इन इन कॉलेजों में नकल कराई गई है। तो भैया एस टी एफ कर क्या रही है या आयोग कर क्या रहा है, जब उसको मालूम है इन कॉलेज में नकल कराई गई है, डिबार कर दिया। अब चलो आप, मैं मैं मुद्दे पे आता हूँ, बात पे आता हूँ, आपको सब समझाता हूँ। कॉलेज की लिस्ट मैंने एक बार आपको दिखा दी, ठीक है साथियों, आपने मैंने कॉलेज की लिस्ट दिखा दी आपको। ये एस टी एफ के द्वारा जारी की गई ऑफिशियल लिस्ट है, आपने देख ली, आपको मालूम पड़ गया और आपने देख भी ली होगी, ऐसी बात नहीं है, मेरे से पहले भी देख रखी होगी आपने। अब देखो सबसे बड़ा सवाल यह है कि सब छात्रों में ये सबसे बड़ा सवाल है, क्या सर यूपी lekhpal की परीक्षा रद्द होके दोबारा री Exam होने वाला है? तो साथियों मेरी एकदम से क्लियर कट बात है आपसे, और मैं पहले से भी कहता चला रहा हूँ, ये मंशा है ही नहीं आयोग की, ना तो पहले से ना अब, ना एस टी एफ ये चाहती है कि दोबारा पेपर होके रद्द होके दोबारा पेपर हो, तो ये पेपर ना के बराबर चांस हैं कि दोबारा रद्द होके पेपर री Exam होगा। ठीक है साथियों, और मैं आप नीचे जो समझाऊंगा वो चीज़ तुम्हें समझ में आनी चाहिए। ठीक है साथियों, अब देखो मैंने कहीं एक नीचे वाला पॉइंट लिखा है, कहीं आयोग और एसटीएफ की साजिश तो नहीं है। देखो ये हो सकता है। अब देखो पहले इसमें क्या हुआ था, पहले आपको मालूम है कि एसटीएफ ने यह कहा था कि पंद्रह हजार छात्र संदिग्ध हैं जिन्होंने परीक्षा दी है। किसकी? ये तुम्हारी परीक्षा दी है तुम्हारी lekhpal की। अब देखो ना तो पंद्रह हजार की लिस्ट अभी तक जारी हुई, आपको मालूम है तो तीन हज़ार का बीच में मामला चला तो मैंने भी वीडियो बनाया था, तीन हज़ार लोगों ने कहा था इन्होंने कि तीन हज़ार लोग हमने ऐसे पाए गए हैं और हमने शासन को इस पर करी पुष्टि कर दी है, रिपोर्ट दे दी है, लेकिन ऐसा कोई ऑफिशियल जवाब तो नहीं आया। अब देखो अब लोगों ने ये कहा भाई इतने दिन गुजर चुके हैं और इसमें दो तीन केस भी पड़ चुके हैं जो आपको सबको अवगत हैं, आप उन क्वेश्चन से कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब इसमें जो छात्रों ने मांग करी कि इतने दिन होने के बावजूद आप हमारा रिजल्ट नहीं दे रहे, रिजल्ट के चक्कर में ट्विटर अभियान चलाया सब लोगों ने, हम सब लोगों ने मिलकर इसमें बहुत भरपूर साथ दिया और आपने तो बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया इसमें और ये सफल रहा। और सफल होने के बावजूद अब इसमें क्या हुआ, आयोग ने और एसटीएफ ने नई एक फंडा निकाल दिया कि इसमें सतासी कॉलेजों की लिस्ट जारी कर दी गई कि सतासी कॉलेजों में नकल हुई है। भैया इतने दिन से आप सो रहे थे, आप क्या कर रहे हो, आपको ये समझ में नहीं आ रहा कि बच्चों का नुकसान हो रहा है, और ना आपने अभी तक ये बताया कि हम जांच में कहाँ तक पहुँचे, जांच क्या कर रहे हैं। और इनमें चलो ये मालूम पड़ भी गया कि सतासी कॉलेज डिबार कर दिए गए हैं, तो इन लोगों ने परीक्षा दी, उनकी जांच कराओ, और जांच में अगर दोषी पाए जाते हैं जेल में डालो। आपने कुछ किया? और ऐसा ही सब में होता है, एसआई में हो गया, ठीक है, यूपीएसआई में, यूपी टीजीटी पीजीटी में हो गया, कोई ऐसी परीक्षा जा रही है उनहत्तर हज़ार भर्ती में हो गया, अड़सठ हज़ार पाँच सौ में हो गया, आपने कुछ कर तो पाए नहीं, बार बार नकल उसके नाम पर, जांच के नाम पर बच्चों को मूर्ख बनाया जा रहा है। ठीक है, तो ये बात समझने की कोशिश करना। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि इसमें पूरी पूरी एसटीएफ की साजिश है और आयोग की साजिश है, क्योंकि ये लंबा खिंचे, जो रिजल्ट है इसका लंबा खिंचे और ये 2024 तक पहुंचे। और मैंने एक दिन कल भी परसों वीडियो बनाई थी, तब भी मैंने बताया था ये चाहता है आयोग कि ये लंबा खिंचे रिजल्ट और 2024 तक पहुंचे, और इसी के चक्कर में धमाका करता रहता है फालतू का कि सतासी हज़ार का हमने ये सतासी के कॉलेजों की लिस्ट डिबार कर दी, मतलब डिबार कर दिए कॉलेज। तो कितने छात्रों को डिबार किया वो तो बताओ आप, छात्र कितने डिबार हुए? छात्र तो एक भी मुझे नहीं लग रहा है कोई छात्र तुमने बताया कि ये छात्र है और इस छात्र की जांच करेंगे हम। कब करोगे जांच? भाई सीधी बात है, चार महीने से कर क्या रहे हो? जब आपको ये भी मालूम है कि सारे कॉलेज डिबार हैं तो उनके जितने भी छात्र हैं उन कॉलेजों में उनको पकड़ो, उनको जेल में डालो, नकल करना ही भूल जाएंगे। दूसरी बात छोड़ दो, नकल करना ही भूल जाएंगे, नकल तो बहुत बड़ी बात रही, वो कभी परीक्षा में नहीं बैठ पाएंगे। दूसरे आएंगे उनके भी कान खड़े हो जाएंगे भैया कि ऐसा ऐसा होता है। लेकिन आप खुद ही इसमें मिली भगत है तुम्हारी और इसमें साजिश है। ठीक है साथियों, तो आप एक बात समझना, अगर साजिश न होती ठीक है, तो इन मैं मैंने ये नीचे लिखा है, क्या इन सभी सेंटरों के छात्रों की जांच होगी? मुझे ऐसा कुछ नहीं लगता है कि इन छात्रों की जांच भी हो पाएगी, और जांच होगी तो खारापूर्ति होती है, आपको मालूम है कुछ नहीं होता। और चार महीने से अगर एसटीएफ बार बार शुरुआत से जब पेपर हुआ था उसी दिन से कह रही है कि हम जांच कर रहे हैं, जांच कर रहे हैं, जांच कर रहे हैं। किस बात की जांच कर रहे हो भैया? आज तक पकड़ नहीं पाए तुम। तुमने एक सपूगा और छोड़ दिया पंद्रह हज़ार का, उसमें क्या तीन हज़ार। अब तुम्हें ये नहीं मालूम कि क्या कर रहे हो आप। बच्चों को सिर्फ जानबूझकर इस भर्ती को टाला जा रहा है और कुछ नहीं है, ठीक है। और जांच कर रहे हो तो अगर जांच वाकई में अगर तुम्हें लग रहा है, अगर एसटीएफ को लग रहा है और एसटीएफ वाकई में अच्छी तरह से जांच कर रही है, तो जितने भी छात्र हैं, संदिग्ध छात्र या फिर इन कॉलेजों में पेपर देने वाले या किसी अन्य कॉलेजों में भी तुम्हें लगता है जहाँ जहाँ पर नकल हुई है, तो वहाँ पर जाकर उन बच्चों को ढूंढो और उन बच्चों की लिस्ट जारी करो और उन बच्चों को जेल में डालो, ठीक है, जिससे ईमानदार बच्चों का भला हो सके। और ऐसा नहीं है कि इन कॉलेजों में सारे के सारे नकलची घुस गए होंगे, इन कॉलेजों में वो भी तो छात्र होंगे जिन्होंने ईमानदारी से परीक्षा दी है, उनका क्या होगा, ठीक है। तो आपको एक बार न, अगर ढंग से जांच करनी है तो जांच करके इसका रिजल्ट दो जल्दी से जल्दी, ठीक है। इसके लिए सत्रह तारीख को भी एक ट्विटर अभियान है, आपको मालूम है कल के दिन में, तो आप सभी लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा लें और इसमें यही बात करें कि अगर जांच करनी है तो जल्दी से जल्दी करें और ईमानदार छात्रों को तो नौकरी मिले, बेईमानों को तो कुछ करो आप, आप कर तो पाते नहीं कुछ भी, ठीक है। बार बार ये जांच के नाम पर लीपा पोती कर देते हो, ठीक है साथियों। तो मेरा यही कहने का उद्देश्य था, आपको ये समझाने का उद्देश्य था, कहीं इसमें एसटीएफ और आयोग सरकार की मिलीभगत तो नहीं, मुझे तो ऐसा ही लग रहा है, ठीक है। अगर उसमें कुछ हुआ है, अगर भर्ती में, मुझे तो मालूम है बहुत बहुत सारे सेंटर पे नकल हुई है, तो भैया डिबार छात्रों की लिस्ट तो जारी करे जिससे लोगों को सुकून आए कि भैया हाँ ये नकलची बंदा था, इसने एसटीएफ ने पकड़ा और इसको जेल में डालो, तो दूसरे जो ईमानदार छात्र हैं उनको तो नौकरी मिले, ठीक है साथियों। तो यही चीज़ हमें प्रोटेस्ट करना है और आगे इसको ले जाना है, ठीक है। और जल्दी से जल्दी, जितना जल्दी हो सके आप जांच अपनी कर रहे हो, करते रहो, करो जांच, और उसका रिजल्ट भी जल्दी से जल्दी देने की कृपा करें, ठीक है साथियों। तो मैंने पूरा का वीडियो सार समझा दिया और मुझे तो ऐसा ही लग रहा है 99% कि इन लोगों की मिलीभगत है और इस भर्ती को खींचने का प्लान है इन लोगों का, और कुछ भी नहीं है, ठीक है साथियों। कैसा लगा वीडियो? वीडियो अगर अच्छा लगता है तो साथियों वीडियो को शेयर कर दिया करो साथियों तक और चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, ठीक है साथियों, धन्यवाद।